हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सबको पता ही है कि हर एक इंडियन सिटीजन के लिए आधार कार्ड को ही एक इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट कंसिडर किया जाता है। तो अगर आपके आधार कार्ड पर आपका पुराना एड्रेस मेंशन है, आप अब नए एड्रेस पर रह रहे हैं, यानी कि आप अपने आधार कार्ड में अपना एड्रेस अपडेट करना चाहते हैं, कोई भी रीज़न है कि आपके एड्रेस में कोई मिस्टेक है या फिर आप नया अपडेट करना चाहते हैं, रीज़न कुछ भी हो सकता है कि आप अपने आधार कार्ड में अपना एड्रेस अपडेट करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको कहीं भी बाहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप इजीली घर बैठे बैठे अपने आधार कार्ड में अपना एड्रेस अपडेट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपने क्या करना है, इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आप इजीली घर बैठे बैठे अपने आधार कार्ड में अपना एड्रेस अपडेट कर सकोगे।
आधार कार्ड में address change करने के लिए आपने गूगल क्रोम में U I D A I dot G O V dot in enter करना है। यहाँ आपके पास टॉप पर जो लिंक आएगा आपने उस लिंक पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर यू आई डी ए आई के ऑफिशियल पेज पर एंटर हो जाओगे। तो यहाँ लॉगिन पेज ओपन हो जाता है। तो हमने यहाँ पर लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए हमने यहाँ पर लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, अपना आधार नंबर एंटर करना है, कैप्चा कोड एंटर करना है और लॉगिन विद ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो अब हमारे आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। हमने वो सेम ओटीपी यहाँ पर एंटर करना है और लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ आपने राइट साइड में प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करना है। यहाँ आपको आपका कंप्लीट आधार कार्ड शो हो जाएगा। इसकी बैक साइड में आपको आपका एड्रेस शो होगा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि आप अपने एड्रेस में क्या चेंजेस करना चाहते हैं और नीचे आपको आधार कार्ड सर्विसेज से रिलेटेड बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो आपने यहाँ पर आधार कार्ड में अपने एड्रेस को अपडेट करना है। तो इसके लिए हमने यहाँ पर एड्रेस अपडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो इतना करने के बाद हमारे पास यहाँ पर आधार कार्ड अपडेट करने के लिए टू ऑप्शंस गिवन हैं। First update Aadhaar online, second head of the family based address update. अगर आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ पर अपने पेरेंट्स के डॉक्यूमेंट्स के बेसिस पर अपने आधार कार्ड में एड्रेस अपडेट कर सकते हैं। अगर आपके पास आपके सारे डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल हैं तो आप यहाँ पर first option update Aadhaar online वाला ऑप्शन ही सिलेक्ट करोगे। यहाँ हमें अपडेट करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स दिए गए हैं, इन्हें हमने रीड करना है और प्रोसीड टू अपडेट आधार के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो अब हमने यहाँ पर अपने आधार कार्ड में एड्रेस चेंज करना है। तो इसके लिए हमने यहाँ पर एड्रेस वाला ऑप्शन ही सिलेक्ट करना है। तो यहाँ आप अपने आधार कार्ड में बहुत बार, यानी कि जितनी बार भी आप चाहते हैं, आप अपने आधार कार्ड में अपना एड्रेस चेंज कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ लिखा भी हुआ है नो लिमिट। तो यहाँ हमने प्रोसीड टू अपडेट आधार के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ आपको आपका एड्रेस शो होगा, आपने इसे वेरीफाई करना है कि आप कहाँ पर करेक्शन करवाना चाहते हैं। तो नीचे हमारे पास ऑप्शन है डिटेल्स टू बी अपलोडेड, यहाँ हमने अपनी डिटेल्स एंटर करनी है। सबसे पहले हमने केयर ऑफ में अपने फादर या अगर आप मैरिड हैं तो आप अपने हस्बैंड का नेम एंटर करोगे। नीचे आपको हिंदी लैंग्वेज में भी सारी डिटेल्स शो हो जाएंगी। देन हमने अपना हाउस, बिल्डिंग और अपार्टमेंट नेम एंटर करना है, स्ट्रीट, रोड, लेन एंटर करना है, एरिया, लोकेलिटी, सेक्टर एंटर करना है, लैंडमार्क एंटर करना है, पिन कोड एंटर करना है, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट ऑटोमेटिकली शो हो जाएगी यहाँ पर आपको।
देन हमने विलेज, टाउन और सिटी नेम एंटर करना है, पोस्ट ऑफिस चूज़ करना है और अब नीचे हमने अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। तो इस लिस्ट में से आप कोई भी डॉक्यूमेंट सिलेक्ट कर सकते हैं। जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास अवेलेबल हो वही डॉक्यूमेंट आप इस लिस्ट में से सिलेक्ट करोगे। तो यहाँ हम अपना वोटर आईडी कार्ड सिलेक्ट करेंगे। यहाँ हमने इस पॉपअप में ओके के ऑप्शन पर क्लिक करना है और view details and upload documents के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ हमने कंटिन्यू टू अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपने अपना वोटर आईडी कार्ड सिलेक्ट करना है और फिर अपलोड करना है, देन ओपन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं हमारा voter ID card successfully upload हो चुका है। तो हमने यहाँ पर नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ आपने जो एड्रेस अपडेट किया है वो कंप्लीट एड्रेस आपको आपकी इंग्लिश लैंग्वेज और हिंदी लैंग्वेज दोनों में शो होगा। आपने इसे वेरीफाई करना है। अगर आपको फिर भी कोई चेंजेस करने की नीड होती है तो आप यहाँ पर एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करके अपनी मिस्टेक को रेक्टिफाई भी कर सकते हैं। तो हमारा अपडेटेड एड्रेस बिल्कुल सही है। तो हमने नीचे दोनों चेक बॉक्सेस पर टिक करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब जो लास्ट स्टेप है वो है पेमेंट। तो aadhar card में ऑनलाइन एड्रेस अपडेट करने के लिए हमने यहाँ पर फिफ्टी रुपीज़ की पेमेंट करनी है। तो इसके लिए हमने नीचे आई हेयर बाय कंफर्म के चेकबॉक्स पर टिक करना है और पेमेंट ऑप्शन सिलेक्ट करना है। यहाँ हम रेजोर पे वाला ऑप्शन ही सिलेक्ट करेंगे और मेक पेमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो अब हमें यहाँ पर डिफरेंट पेमेंट मोड शो होंगे। आपने इसमें से कोई भी मोड सिलेक्ट करना है। तो हम यहाँ पर यूपीआई से पेमेंट करना चाहते हैं तो इसके लिए हमने इसी ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और पे नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो इतना करते ही आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ हमारी पेमेंट सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाती है और एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप भी जनरेट हो जाती है। आप इस स्लिप को डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसके लिए आपने यहाँ पर डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है तो आपकी जो स्लिप है वो डाउनलोड हो जाएगी। आपने इस स्लिप को संभाल कर रखना है क्योंकि इस स्लिप के ऊपर एक सर्विस रिक्वेस्ट नंबर भी मेंशन है। इस नंबर की हेल्प से आप अपनी एप्लीकेशन का स्टेटस भी ट्रैक कर सकते हैं कि आपका जो aadhar card है उसमें एड्रेस कितने दिनों में अपडेट होगा। तो आपने क्या करना है, इस रिसिप्ट को डाउनलोड करके अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में सेव करके रखना है, तो ही आप इजीली अपनी एप्लीकेशन का स्टेटस ट्रैक कर सकोगे।
आई होप आपको क्लियर होगा कि कैसे आपने अपने aadhar card में अपना एड्रेस अपडेट करना है। आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। So this is the end of my video. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for listening and thank you everyone.